नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel success Guru Mantra में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले रजनी कुमारी जी, दीपाली यादव जी, सरिता जी, आ, तेज बहादुर जी, सुनीता जी, पूजा जी, रमाशंकर जी, श्रीम जी, तुलसी जी, रीनू मिश्रा जी, अनूप पांडे जी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आपके कमेंट्स के लिए। आपके कमेंट्स मुझे आ, बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं आप लोगों के लिए काम करने के लिए। इसी के चलते मैंने अपना एक यूट्यूब चैनल बनाया है, जिसमें यहाँ पे मैं जो भी पढ़ाती हूँ उससे ही रिलेटेड क्वेश्चंस वहाँ पे मैं क्विज़ कराती हूँ, प्रश्नोत्तरी कराती हूँ। आप लोग उसको ज़रूर से ज्वाइन करिएगा, आपको निश्चित ही उससे लाभ होगा। दोस्तों, हमारे दो काल पूरे हो चुके, यानी कि aadikal यानी वीर गाथा काल और भक्ति काल, दोनों हमने पूरे कर लिए। आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास के उत्तर मध्य काल यानी रीतिकाल की बात करेंगे। ठीक है, रीतिकाल में देखिए सीधा सीधा पूरा पूरा हिसाब है, संवत 1700 से 1900 तक। ठीक है, आपका आयोग इतना आगे बढ़ चुका है कि मैंने अभी देखा था कि कहीं कहीं पर वो कथन देकर किस प्रकरण से लिया गया है ये तक पूछ लेता है, इसलिए थोड़ी सावधानी से आप पढ़िएगा। मैं अपनी प्रश्नोत्तरी में भी इस तरह के प्रश्नों को शामिल कर रही हूँ। चलिए शुरुआत करते हैं रीतिकाल की। हिंदी काव्य अब पूरी पूर्ण प्रौढ़ता को पहुंच गया था। संवत पंद्रह सौ अट्ठानवे में कृपाराम थोड़ा बहुत रस निरूपण भी कर चुके थे, है ना। उसी समय लगभग चरखारी के मोहनलाल मिश्र ने श्रृंगार सागर नामक एक ग्रंथ श्रृंगार संबंधी लिखा। ठीक है, नरहरि कवि के साथी कर्णेश कवि ने कर्णाभरण, श्रुतिभूषण और भूपभूषण नामक तीन अलंकार ग्रंथ अलंकार संबंधी लिखे, तीन ग्रंथ अलंकार संबंधी लिखे। थोड़ा धैर्य से सुनिएगा। रस निरूपण और अलंकार निरूपण का इस प्रकार सूत्रपात हो जाने पर केशव दास जी ने काव्य के सब अंगों का निरूपण शास्त्रीय पद्धति पर किया। ठीक है, इतने इतनी तरह के ये ग्रंथ लिखे जा चुके थे। उसके बाद केशव दास जी ने काव्य के सभी अंकों का अंगों का निरूपण शास्त्रीय पद्धति पर किया। इसमें संदेह नहीं है कि काव्य रीति का सम्यक समावेश पहले पहल आचार्य केशव ने ही किया था। ये आपकी लाइन महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान रखिएगा। ठीक है, शुक्ल जी कह रहे हैं, एक सेकेंड, इसमें संदेह नहीं है कि जो काव्य रीति का सम्यक समावेश था वो सबसे पहले किसने किया था? केशव ने, आचार्य केशव ने। पूछा जा सकता है। पर हिंदी में रीति ग्रंथों की अविरल और अखंडित परंपरा का प्रवाह केशव की कवि प्रिया के प्रायः 50 वर्ष पीछे यानी 50 सालों के बाद चला, और वह भी एक भिन्न आदर्श को लेकर, केशव के आदर्श को लेकर नहीं। ये प्र, ये लाइनें आपको बहुत अच्छे से समझनी भी चाहिए और पता मतलब याद भी रहनी चाहिए। ठीक है, शुक्ल जी कह रहे हैं कि इसमें कोई संदेह नहीं है कि री, जो काव्य रीति का पूरा समावेश था वो सबसे पहले आचार्य केशव दास ने ही किया था, लेकिन रीति के ग्रंथों की जो अविरल मतलब अखंडित परंपरा का प्रवाह चला वो केशव प्रिया के प्राय पचास सालों के बाद चला। पचास सालों तक उसमें फुटकर कहीं कहीं किसी ने एक आध ग्रंथ तो लिख दिए, परंतु एक अविरल यानी कि ना रुकने वाली एक अखंडित परंपरा नहीं चली। ठीक है, और वो भी एक भिन्न आदर्श को लेकर, उनका आदर्श भी भिन्न था, उनके मायने भी भिन्न थे, उन्होंने जिसको जिसका अनुसरण किया वो भी केशवदास जी से भिन्न था। इसका पिछले वीडियो में मैंने वर्णन किया था, जिक्र किया था। केशवदास के केशवदास जी के आदर्श को लेकर वो नहीं चले थे। ठीक है, यही एक बड़ी वजह है कि शुक्ल जी ने केशवदास जी से रीतिकाल का आरंभ नहीं माना है। ठीक, केशव के प्रसंग में पहले ये केशव के प्रसंग में ये पहले कहा जा चुका है कि वे काव्य में अलंकारों का स्थान प्रधान समझने वाले चमत्कारवादी कवि थे। ठीक है, ये आपको बहुत अच्छे से रट गया होगा। केशव अपने काव्य में अलंकारों का प्रधान स्थान समझते थे और चमत्कार उत्पन्न करने में उनकी विशेष रुचि रहती थी कि किस तरह से हमें लिखूं कि लोग आश्चर्य से पढ़ जाएं। देखिए, दो तरह की बातें होती हैं, एक तो कविता पढ़ के इंसान भाव विभोर होगा, एक आश्चर्यचकित पड़ जाएगा, अरे वाह शब्दों का कितना बढ़िया खिलवाड़ है। तो केशवदास जी ने चमत्कारवादी कवि थे, भावना प्रधान कवि नहीं थे वो। इनकी इस मनोवृत्ति के कारण हिंदी साहित्य के इतिहास में एक विचित्र संयोग घटित हुआ। क्या विचित्र संयोग घटित हुआ? संस्कृत साहित्य के विकास क्रम की एक संक्षिप्त उद्धरणी हो गई। साहित्य की मीमांसा क्रमशः बढ़ते बढ़ते जिस स्थिति पर पहुंच गई, उस स्थिति से सामग्री ना लेकर केशव ने उसकी पूर्व स्थिति से सामग्री ली।
आप समझ रहे हैं, संस्कृत की बात की जाए तो संस्कृत साहित्य की मीमांसा जैसे डेवलप होते होते विकास क्रम में बढ़ते बढ़ते जिस स्थिति पे पहुंच गई थी, आगे आगे की स्थितियों से उन्होंने अपने लिए सामग्री ना ली, वो थोड़ा और पीछे चले गए, है ना, उसके विकास क्रम में और पीछे चले गए और वहां से जाकर उन्होंने उसके पूर्व की स्थिति से सामग्री ली। उन्होंने हिंदी के पाठकों को काव्यांग निरूपण की उस पूर्व दशा का परिचय कराया जो भामा उद्भट के समय में थी। उत, उत्तर की दिशा का नहीं, जो आनंदवर्धन, मम्मट और विश्वनाथ द्वारा विकसित हुई। आनंदवर्धन, मम्मट और विश्वनाथ बाद में आए, आपको पता है। उन्होंने क्या किया, वो बहुत पहले चले गए और उन्होंने भामा और उद्भट को आ, उनकी उनके द्वारा जो साहित्य की परंपरा चले गई या जो उन्होंने लिखा या उनके अनुसरण करके हिंदी के आ, जो हिंदी के पाठकों को काव्यांग निरूपण का परिचय कराया, यानी काव्यांगों से उनको परिचित कराया। भामा और उद्भट के समय अलंकारों और अलंकार्य का स्पष्ट भेद नहीं हुआ था, ठीक है, बाद में हुआ। रस, रीति, अलंकार आदि सब के लिए अलंकार शब्द का व्यवहार होता था। अंतर समझिए, कहाँ विकास हुआ आगे, है ना। आगे जो आनंदवर्धन आनंदवर्धनाचार्य, मम्मट और विश्वनाथ जी हैं, इनके द्वारा जो विकास धीरे धीरे आगे किया गया, उसके पूर्व में क्या क्या नहीं हुआ था, भेद समझिए। रस, रीति, अलंकार सबके लिए एक अलंकार शब्द का प्रयास व्यवहार होता था। यही बात हम केशव की कवि प्रिया में भी पाते हैं। अब यहाँ कवि प्रिया से आपसे इस तरह के विशेष प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि जो कवि प्रिया में अलंकार शब्द का व्यवहार हुआ है वो किस के लिए हुआ है, विशेषतः अलंकार के लिए हुआ है या उसके अंतर्गत रस, रीति, अलंकार सभी आ जाते हैं। तो क्योंकि केशवदास जी ने पहले की परंपरा ली तो उनकी के जो कवि प्रिया थी उसमें जो अलंकार शब्द का व्यवहार हुआ उसमें रस, रीति, अलंकार सबका प्रयोग, मतलब सबके लिए यह शब्द व्यवहार में। उसमें अलंकार के सामान्य और विशेष दो भेद करके सामान्य के अंतर्गत वर्ण विषय और विशेष के अंतर्गत वास्तविक अलंकार रखे गए। केशवदास जी ने दो भेद किए अलंकार के, सामान्य और विशेष। सामान्य के अंतर्गत उन्होंने जो वर्णन का विषय था, वर्ण्य विषय था, उसको रख दिया और विशेष के अंतर्गत जो वास्तविक अलंकार थे उनको रख दिया, ठीक है।
पर केशव दास जी के उपरांत तत्काल रीति ग्रंथों की परंपरा नहीं चली, बंद हो गई। एक, एक मतलब लगातार रीति ग्रंथ नहीं लिखे गए। कवि प्रिया के 50 वर्ष पीछे उसकी अखंड परंपरा का आरंभ हुआ। 50 सालों बाद कवि प्रिया लिखे जाने के 50 सालों बाद, अब यहाँ पे केशव दास जी का नाम ना लेके अगर कवि प्रिया का नाम ले दें तो भी आपको ये चीज़ क्लियर होनी चाहिए कि कवि प्रिया लिखने के 50 साल बाद रीति ग्रंथों की अविरल अखंड परंपरा का प्रारंभ हुआ था। यह परंपरा केशव के दिखाए हुए पुराने आचार्यों, ठीक है, भामा, उद्भट आदि के, भामा, उद्भट और दंडी का इन्होंने अनुसरण किया था, पिछले वीडियो में मैंने बताया था। तो जो बाद में अखंड परंपरा चली वो भामा, दंडी और उद्भट्ट के मार्ग पर नहीं चली थी, के मार्ग पर ना चलकर परवर्ती यानी बाद के आचार्यों के परिष्कृत मार्ग पर चली। जो मार्ग मतलब उन्होंने परिष्कृत कर दिया था उस मार्ग पर चली, जिसमें अलंकार और अलंकार्य में भेद हो गया। बाद के जो परवर्ती आचार्य थे, बाद के आचार्य थे, उन्होंने उस विकास क्रम में अलंकार और अलंकार्य में भेद कर दिया। ठीक, जो बाद की परंपरा चली, अखंड परंपरा चली, वो उनको लेकर चली। हिंदी में अलंकार ग्रंथ अधिकतर चंद्रालोक और कुवलयानंद के अनुसार निर्मित हुए। कुछ ग्रंथों में काव्य प्रकाश और साहित्य दर्पण का भी आधार पाया जाता है। काव्य के स्वरूप और अंगों के संबंध में हिंदी के रीतिकार रीतिकार कवियों ने संस्कृत के इन परवर्ती ग्रंथों का मत ग्रहण किया, केशवदास जी का नहीं किया। इसीलिए कहा गया कि केशवदास जी के आदर्शों से भिन्न आदर्शों का अनुसरण किया गया रीतिकाल में। इस प्रकार दैव योग से संस्कृत साहित्य शास्त्र के इतिहास की संक्षिप्त उद्धरणी हिंदी में हो गई। ठीक है, अब चलिए आगे देखते हैं। यहाँ तो आपको सामान्य परिचय दिया गया रीतिकाल के प्रारंभ का कि कवि प्रिया के 50 वर्षों बाद रीतिकाल का प्रारंभ शुक्ल जी मान रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे वो क्या कह रहे हैं। हिंदी रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि से चली। शुक्ल जी क्या कह रहे हैं? हिंदी के रीति ग्रंथों की परंपरा चिंतामणि से चली, अतः रीतिकाल का आरंभ उन्हीं से मानना चाहिए। उन्होंने संवत 1700 के कुछ आगे काव्य विवेक, काव्य कुल काव्य कुल कल्पतरु और काव्य प्रकाश, है ना, काव्य विवेक, काव्य कुल कल्पतरु और काव्य प्रकाश, ये तीन ग्रंथ लिखकर काव्य के सब अंगों का पूरा निरूपण किया और पिंगल या छंद शास्त्र पर भी एक पुस्तक लिखी। किसने? चिंतामणि ने। इसीलिए शुक्ल जी रीतिकाल का आरंभ चिंतामणि से मानते हैं।
उनके उपरांत तो लक्षण ग्रंथों की भरमार सी होने लगी। कवियों ने कविता लिखने की एक प्रणाली ही बना ली जिसमें पहले दोहे में अलंकार या रस का लक्षण लिखना और फिर उसके उदाहरण के रूप में कवित्त या सेवैयां लिखना। मतलब पहले वो एक दोहा लिखते थे जिसमें अलंकार का या रस का जिसके बारे में जिसका भी वो वर्णन कर रहे हो उसका लक्षण लिखते थे, ठीक है। जैसे हम श्रृंगार रस का ले लें तो श्रृंगार रस का उस क्या लक्षण होता है, पहले एक दोहे में वो लिख दिया, फिर उदाहरण के रूप में अन्य दोहों का मतलब उदाहरण के रूप में और चीज़ें उसमें जोड़ दी गई, कवित्त जोड़ दिए गए और सवैये लिख दिए गए। हिंदी साहित्य में ये अनूठा दृश्य खड़ा हुआ। संस्कृत साहित्य में कवि और आचार्य दो भिन्न भिन्न श्रेणियों के व्यक्ति रहे, ठीक है। जो संस्कृत साहित्य था उसमें जो कवि और आचार्य थे वो भिन्न भिन्न दो श्रेणियों के कवि व्यक्ति थे। हिंदी काव्य क्षेत्र में ये भेद लुप्त सा हो गया, खो गया, ठीक है। यहाँ पे जो कविता करते थे वही आचार्य हो गए, लगभग इसका भेद समाप्त हो गया। कवि होता है जो सिर्फ कवि कर्म करता है, जो कविता करता है, जो कविता लिखता है, कविता सुनाता है। आचार्य होता है जो शिक्षा देता है, है ना। यहाँ पर क्या हुआ, कवियों ने ही क्योंकि लक्षण लिखे, लक्षणों के उदाहरण लिखे, उन्होंने भी एक तरह से काव्यांगों की शिक्षा देने का काम किया, तो हिंदी के काव्य क्षेत्र में ये जो भेद था ये लगभग खत्म सा हो गया। इस एकीकरण का प्रभाव अच्छा नहीं पड़ा। इस एकीकरण का जो प्रभाव था वो अच्छा नहीं पड़ा। आचार्यत्व के लिए जिस सूक्ष्म विवेचना या पर्या पर्यालोचन शक्ति की अपेक्षा होती है उसका विकास नहीं हुआ। आचार्य हर कोई नहीं बन सकता है, गुरु हर कोई नहीं बन सकता है, क्योंकि उसके लिए एक बहुत सूक्ष्म विवेचना की ज़रूरत होती है, ठीक है। उसका विकास ही नहीं हुआ। जब सब आचार्य और कवि एक ही हो गए तो उसका उस सूक्ष्म विवेचना या जो मतलब मेन उनका लक्षण होता था आचार्यत्व का, उसके विकास का समय ही नहीं मिला। कवि लोग एक दोहे में अपर्याप्त लक्षण देकर अपने कवि कर्म में प्रवृत्त हो जाते थे। काव्यांगों का एक विस्तृत विवेचन तर्क द्वारा खंडन मंडन या नए नए सिद्धांतों का प्रतिपादन आदि कुछ भी नहीं हुआ, ठीक है। जब आचार्य होंगे तो आचार्यों का कहीं ना कहीं उसमें मौलिकता आएगी, कुछ नया सोचेंगे, सूक्ष्म दृष्टि रखेंगे। लेकिन कवि कवि तो कर्म करते हैं, वो कवि कर्म में लगे रहे, उन्होंने अपनी भावनाओं से कविताएं लिखी। अब क्योंकि दोनों एक ही काम कर रहे थे तो वो भी क्या करते थे, काव्यांगों मतलब दोहा लिखा, पूरे लक्षण भी नहीं लिखे और कविता करना शुरू कर दिया। तो इससे क्या हुआ, तर्क द्वारा जो खंडन मंडन और नए सिद्धांतों के प्रतिपादन हो सकते थे वो कुछ नहीं हुए, क्योंकि उनका वो भले ही आ, मतलब काम आचार्यों का कर रहे हो, लेकिन मेन तो उनका था कविता करना काम। इसका कारण ये भी था कि उस समय गद्य का विकास नहीं हुआ था, जो कुछ लिखा जाता था वह पद्य में ही लिखा जाता था, है ना। इसीलिए गद्य काल हम बाद में पढ़ते हैं, गद्य काल हमारा बाद से शुरू होता है, क्योंकि इस समय तक रीति काल तक गद्य का विकास ही नहीं हुआ था। हर चीज़ अगर आपको पढ़ानी है, आपको समझानी है तो पद्य में ही लिखी जाती थी। पद्य में किसी बा, बात की सम्यक मीमांसा या उसका पर तर्क वितर्क नहीं हो सकता है, ये बात तो आप समझ ही रहे होंगे। इस व्यवस्था में चंद्रालोक की यह पद्धति ही सुगम दिखाई पड़ी कि एक श्लोक या एक चरण में ही लक्षण कहकर छुट्टी कर ली। चंद्रालोक में क्या किया गया, इन्होंने एक चरण या एक श्लोक में ही पूरे लक्षण बता दिए गए और फुर्सत पाली, छुट्टी कर ली। थोड़ा बोरिंग लग रहा होगा ना, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। उपर्युक्त बातों को पर ध्यान देने से ये स्पष्ट हो जाता है कि हिंदी में लक्षण ग्रंथ की परिपाटी पर रचना करने वाले जो सैकड़ों कवि हुए वे आचार्य की कोटि में नहीं आ सकते। उन्हें आचार्य समझने की भूल कदापि नहीं करनी चाहिए। क्यों? उनमें मौलिकता नहीं थी, उनमें खंडन मंडन की प्रवृत्ति नहीं थी। वो नए किसी नए सूत्र का या किसी नए उसका सिद्धांत का प्रतिपादन नहीं कर सकते थे, सिर्फ अधूरे लक्षण दिया और कविता करी, तो उनको आचार्यों की कोटि में नहीं रखा जा सकता। वे वास्तव में कवि ही थे, उनमें आचार्य के गुण नहीं थे। उनमें अपर्याप्त लक्षण साहित्य शास्त्र का सम्यक बोध कराने में असमर्थ हैं। आप उसको कविता की तरह तो कर, पढ़ सकते हैं, लेकिन क्योंकि अपर्याप्त लक्षण दिए हैं तो वो आपको साहित्य शास्त्र का पूरा ज्ञान नहीं करा सकते हैं। उनको पढ़ के आप साहित्य शास्त्र का पूरा ज्ञान नहीं कर पाएंगे। बहुत स्थलों पर तो उनके द्वारा अलंकार आदि का स्वरूप भी ठीक का भी ठीक ठाक बोध नहीं हो सकता। आप उनको पढ़कर अगर चाहें कि आप साहित्य शास्त्र का ज्ञान कर लें, तो यहाँ पे ये बात शुक्ल जी कह रहे हैं कि कहीं कहीं पर तो अलंकार आदि के जो स्वरूप हैं उसका भी आप ठीक ठाक अनुमान उनको नहीं पढ़ के नहीं लगा पाएंगे। कहीं कहीं तो उदाहरण भी ठीक है, कहीं कहीं तो उदाहरण भी ठीक नहीं है। शब्द शक्ति का विषय तो दो ही चार कवियों में नाम मात्र के लिए लिए लिया है।
जिससे उस विषय का स्पष्ट बोध होना तो दूर रहा, कहीं-कहीं भ्रांत धारणा अवश्य उत्पन्न हो जाती है। ठीक है, शब्द शक्ति जो आपने पढ़ी होगी, शब्द शक्ति सभी जानते होंगे, उसका विषय तो दो चार कवियों ने ही नाम मात्र के लिए लिए लिया है। ठीक है, तो उस उस समय शब्द शक्ति का स्पष्ट होना तो बहुत दूर की बात है, लेकिन कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा ज्ञान होने से क्या होता है कि कहीं कहीं भ्रांतियां जरूर उत्पन्न हो जाती हैं। अधूरा ज्ञान वैसे भी बड़ा नुकसान करता है। काव्य के साधारणतः दो भेद किए जाते हैं, श्रव्य और दृश्य। श्रव्य का मतलब आप समझ सकते हैं, जो मतलब जो काव्य सुना जा सके, दृश्य काव्य मतलब आप समझ रहे हैं जिसको देखा भी जा सके। इसमें दृश्य काव्य का निरूपण तो छोड़ ही दिया गया। ठीक, दृश्य काव्य का निरूपण हम आगे चल के किसने किया था, कमेंट बॉक्स में उत्तर बताइएगा। सारांश यह है कि इन रीतियों पर ही निर्भर रहने वाले व्यक्ति का साहित्य ज्ञान कच्चा ही समझना चाहिए, क्योंकि जिसको खुद ही पूरा ज्ञान नहीं है वो मतलब आधा ही अधूरा बताएगा ना। ये सब लिखने का अभिप्राय यहाँ केवल इतना है कि यह नहीं समझा जाए कि रीतिकाल के भीतर साहित्य शास्त्र पर बड़ी गंभीर और विस्तृत विवेचना तथा नई नई बातों की उद्भावना होती रही। यहाँ पे मतलब इतनी सारी बातें शुक्ल जी सिर्फ इसलिए लिख रहे हैं, अपनी एक बात को कहने के लिए लिख रहे हैं कि आपको यह बिल्कुल भी नहीं समझना चाहिए कि रीतिकाल के भीतर जो साहित्य शास्त्र था उसमें बड़ी विस्तृत या गंभीर विवेचना हो पाई, कुछ नया नहीं हुआ। ठीक है, जो कुछ हुआ वो भी बहुत कम कवि, बहुत कम ही लोग थे जिन्होंने बहुत अच्छा लिखा, बाकी सबने खिलवाड़ ही किया। केशव दास के वर्णन में ये दिखाया जा चुका है कि उन्होंने सारी सामग्री कहाँ कहाँ से ली। आगे होने वाले लक्षण ग्रंथाकार कवियों ने भी सारे लक्षण भेद संस्कृत की पुस्तकों से लेकर लिखे हैं, जो कहीं कहीं अपर्याप्त हैं। ठीक है, कॉपी पेस्ट <laughs> समझते हैं ना, आजकल भी बहुत फैशन में है। अपनी ओर से उन्होंने ना तो अलंकार के क्षेत्र में कोई मौल, कुछ मौलिक विवेचन किया, ना रस के क्षेत्र में। तो अब अगर कूट में ये प्रश्न आ जाए तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं होगी कि रीतिकाल में रस या अलंकार के क्षेत्र में कुछ मौलिक विवेचन हुआ। ठीक है, आप स्पष्ट हैं कि नहीं हुआ। काव्यांगों का विस्तृत समावेश दास जी ने अपने काव्य निर्णय में किया है। ठीक है, भिखारी दास की बात हो रही है। अलंकारों को जिस प्रकार से उन्होंने बहुत छोटे से छोटे छोटे प्रकरणों में बांट कर रखा है, उससे भ्रम हो सकता है कि शायद किसी आधार पर उन्होंने अलंकारों का वर्गीकरण किया हो, पर वास्तव में उन्होंने किसी प्रकार के वर्गीकरण का प्रयत्न नहीं किया। उन्होंने छोटे छोटे प्रकरणों में बांट जरूर दिया है सुविधा की दृष्टि से, पर उनका उद्देश्य वर्गीकरण करना नहीं था।
दास जी की एक नई योजना अवश्य ध्यान देने योग्य है। संस्कृत काव्य में अंत्यानुप्रास या तुक का चलन नहीं था, इसे संस्कृत के साहित्य ग्रंथों में उसका विचार नहीं हुआ, पर हिंदी के काव्य में यह बराबर प्रारंभ से ही मिलता है। ठीक है, अतः दास जी ने अपनी पुस्तक में उसका विचार करके बड़ा ही आवश्यक कार्य किया। शुक्ल जी अगर कह रहे हैं दास जी ने आवश्यक कार्य किया है, तो आप लोगों को दास जी का आवश्यक कार्य याद रखना है। ठीक है, क्या किया है उन्होंने? काव्य में अंत्यानुप्रास या तुक का चलन नहीं था। ठीक है, उन्होंने साहित्य ग्रंथों में उसका, इससे संस्कृत के साहित्य ग्रंथों पर उसका विचार नहीं हुआ था। दास जी ने अपनी पुस्तक में उसका विचार किया है और ये उन शुक्ल जी के हिसाब से एक बहुत ही आवश्यक कार्य उन्होंने किया। भूषण का भाविक छवि, भाविक छवि एक नया अलंकार सा दिखाई पड़ता है। ठीक है, आप यहाँ पे शुक्ल जी आपके जो भ्रम है उनको क्लियर कर रहे हैं, स्पष्ट कर रहे हैं। भूषण जी ने जो भाविक छवि नामक अलंकार बताया वो नया सा दिखता है, पर वास्तव में संस्कृत ग्रंथों के भाविक का ही दूसरा या प्रवर्धित रूप है। भाविक का संबंध कालगत दूरी से है, इसका देशगत से, बस इतना ही अंतर है। दास जी अतिशयोक्ति के पांच नए दिखाई पड़ने वाले भेदों में चार तो भेदों के भिन्न भिन्न योग हैं। ठीक है, दास जी के जो अतिशयोक्ति के पांच नए दिखा भेद बताए दास जी ने, वो क्या है? वो चार भेदों के ही भिन्न भिन्न अलग अलग तरह से जोड़ के उन्होंने रख दिए, पांच भेद बना दिए। पांचवा संभावनातिशयोक्ति तो संबंध संबंधाति संबंधातिशयोक्ति ही है, वही चीज है, अलग नाम से दे दी है उन्होंने। देव कवि का संचारियों में बड़ा के बीच छल बढ़ा देने कुछ लोगों को नई सूझ समझ पड़ा है। देव कवि का संचारियों के बीच छल बढ़ा देना, उन्होंने संचारियों मतलब संचारियों के बीच में छल बढ़ाया ना, छल नाम का नया वो बताया था, वो कुछ लोगों को नई सूझ जान समझ पड़ा है। उन्हें ये समझना चाहिए कि देव ने जैसे और सब बातें संस्कृत की रस तरंगिणी से ली हैं, वहीं से ही यह छल भी लिया है। ठीक है, देव ने छल भी रस तरंगिणी से ही लिया है। सच पूछिए तो छल अंतर्भाव अवहिष्ठा में हो जाता है। ठीक है, इस बात का संकेत पहले किया जा चुका है कि हिंदी के पद्यबद्ध लक्षण ग्रंथों में दिए हुए उदाहरणों, लक्षणों और उदाहरणों में बहुत जगह गड़बड़ी पाई जाती है। अब इस गड़बड़ी के संबंध में दो बातें कही जा सकती हैं। या तो ये कहें कि कवियों ने अपना मतभेद प्रकट करने के लिए जानबूझ के भिन्नता कर दी कि मतलब थोड़ा अंतर तो दिखाई दे, वही कह रहे हैं, वही हम लिख रहे हैं, वही आप लिख रहे हैं, तो मतों में भेद नहीं दिखाई देगा ना। तो थोड़ा सा अपने मत को अलग रूप देने के लिए, मतभेद करने के लिए उन्होंने जानबूझ के ये भिन्नता कर दी। अथवा प्रमादवश और का और समझकर, मतलब वो समझ ही नहीं पाए, एक तो जानबूझकर किया या वो समझ नहीं पाए, यही दो बातें हो सकती हैं इस गड़बड़ी की। मतभेद तो तब कहा जाता जब कहीं कोई नूतन विचार पद्धति मिलती, जब कुछ नया मिलता, मतलब मतभेद करते तो कहीं कुछ तो नया मिलता, अतः दूसरा कारण ही ठहरता है। ठीक है, कुछ उदाहरणों से ये स्पष्ट हो जाएगा। मैं आपको, मैं भी एक बात स्पष्ट करना चाहूँगी कि रीति काल में इतने सारे उदाहरण हैं, मैं सब पढ़ूँगी नहीं, बहुत लंबे लंबे उदाहरण हैं। ठीक है, केशव दास ने रूपक के तीन भेद दंडी के लिए, ठीक, कौन कौन से? अद्भुत रूपक, विरुद्ध रूपक और रूपक रूपक। इसमें से प्रथम का लक्षण भी स्वरूप व्यक्त नहीं करता, ठीक है, जो उसका लक्षण है वो भी उसका स्वरूप व्यक्त नहीं करता, और उदाहरण भी अधिकता रूपक का हो गया है, लक्षण से भी आप नहीं समझ सकते हैं और उदाहरण भी दूसरे का हो गया है। विरुद्ध रूपक भी दंडी में नहीं मिलता और रूपातिशयोक्ति हो गया है। ठीक है, जो विरुद्ध रूपक है वो भी दंडी से, से नहीं मिलता जुलता है और वो उसका क्या हो गया, उसका रूपातिशयोक्ति हो गया है। रूपक रूपक दंडी के अनुसार वहां होता है जहां प्रस्तुत पर एक अप्रस्तुत का आरोप करके फिर दूसरे अप्रस्तुत का भी आरोप कर दिया जाता है। ठीक है, जो प्रस्तुत है उस पर एक प्रस्तुत का आरोप किया गया और फिर दूसरे अप्रस्तुत का भी आरोप कर दिया गया। केशव के ना तो लक्षण में ये बात स्पष्ट होती है ना उदाहरण से। उदाहरण में दंडी के उदाहरण का ऊपरी ढांचा भर झलकता है पर असल बात का पता नहीं है। इससे स्पष्ट है कि बिन ठीक कि बिना ठीक तात्पर्य समझे ही लक्षण और उदाहरण हिंदी में दिए गए हैं। लिए तो संस्कृत से गए हैं पर लिखने वाले खुद ही उसको ठीक से नहीं समझ सके और ऐसे ही हिंदी में उसके लक्षण और उदाहरण दे दिए हैं। ठीक है, थोड़ा सा जो सामान्य परिचय होता है वो आपके लिए समझना कठिन हो जाता है, जहाँ से कवि शुरू होते हैं वहाँ आप आसानी से समझ सकते हैं। ठीक है, आगे की हम बात अपने अगले वीडियो में करेंगे।
आ, भी मैं अपना वाणी को यहीं विश्राम देना चाहूँगी। आप सभी का साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, कमेंट्स करते रहिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि मेरी मेहनत सफल हो सके। इतना मैं आपको अवश्य विश्वास दिलाती हूँ कि आप जो मेहनत कर रहे हैं इसको सुन के, वो आपकी ज़रूर सफल होगी, वो आपको परीक्षाओं में पता चलेगी। ठीक है, आपका साथ देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।